Hello students, myself Jyoti Ma'am, your maths teacher, and let's start today our maths class. And today we start exercise 1.2, chapter first, rational numbers. सबसे फर्स्ट क्वेश्चन करते हैं हम। Question number first, add the following. हमें इन रेशनल नंबर्स को सभी को ऐड करना है। तो ऐड के लिए भी हमें क्या करना है, बाय टेकिंग एलसीएम। हम इसका फर्स्ट पार्ट करते हैं। फर्स्ट पार्ट है three by seventeen plus minus five by thirty four plus eight by fifty one. सबसे पहले हम क्या लेंगे, डिनोमिनेटर पार्ट में जितने भी नंबर हैं सभी का एलसीएम। तो एलसीएम किस किस का लेंगे, seventeen, thirty four and fifty one. ये सेवनटीन पर जाएगा, सेवनटीन वन जा, सेवनटीन टू जा, सेवनटीन थ्री जा। यहाँ से एलसीएम आएगा टू थ्री जा सिक्स, सिक्स और को और सेवनटीन से करेंगे, सेवनटीन इंटू में सिक्स, वन ज़ीरो टू। तो इसका हम लिखेंगे कैसे, पहले देखो अब यहाँ पर प्लस है और यहाँ पर क्या है, माइनस साइन है, तो दोनों साइन को पहले सॉल्व करेंगे। Three by seventeen plus minus क्या होता है, minus five by thirty four plus eight by fifty one. अब हम इसका क्या लेंगे, एलसीएम। एलसीएम कितना आया, वन ज़ीरो टू एलसीएम आ गया। अब इसको एलसीएम कैसे लेते हैं, फ्रैक्शन हमारे पास है थ्री बाई सेवनटीन, डिवाइड में जो नंबर है सेवनटीन एलसीएम से डिवाइड करेंगे, वन ज़ीरो टू को जब सेवनटीन से डिवाइड करेंगे तो we get six and six multiply by three, eighteen minus thirty four divided by one zero two. Three आएगा डिवाइड करने पर, थ्री फाइव जा फिफ्टीन प्लस फिफ्टी वन को जब हम डिवाइड करेंगे वन ज़ीरो टू से, वन ज़ीरो टू को फिफ्टी वन से डिवाइड करेंगे we get two, two eight जा सिक्सटीन। एटीन भी प्लस है, सिक्सटीन भी प्लस है, दोनों को प्लस करेंगे, eight six fourteen, one one two और one three, thirty four minus fifteen upon में वन ज़ीरो टू।
हमारे पास thirty four minus fifteen, thirty four में से जब फिफ्टीन को माइनस करेंगे four fourteen five nine two one one upon में वन ज़ीरो टू। तो इस तरह से हमने सभी पार्ट्स को सोल्व करना है by taking LCM. Question number second है हमारे पास, find the additive inverse of each of the following. हमने इन सभी क्वेश्चन पार्ट्स में क्या फाइंड करना है, एडिटिव इनवर्स। एडिटिव इनवर्स क्या होता है, किसी भी नंबर का एडिटिव इनवर्स फाइंड करना है तो उसको माइनस साइन के साथ चेंज करना है। जैसे फर्स्ट एग्जांपल हमने लिया इसमें three by eight, three by eight का एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस थ्री बाई एट। या हमने सेकंड इसका पार्ट लिया नाइन बाई सेवनटीन है, इसका एडिटिव इनवर्स क्या होगा, माइनस साइन के साथ करना है। तो एक माइनस तो पहले ही है इसमें माइनस नाइनटीन बाई सेवनटीन और एक माइनस हमने एडिटिव इनवर्स के लिए इसमें यूज़ करना है, माइनस माइनस प्लस, तो एडिटिव इनवर्स क्या हो गया नाइन बाई सेवनटीन। तो एडिटिव इनवर्स में नेगेटिव साइन के साथ रेशनल नंबर को चेंज करना है। नेक्स्ट है question number third, subtract the following, सभी को सब्ट्रैक्ट करना है। फर्स्ट है six by seventeen minus five by seventeen. अब सब डिनोमिनेटर पार्ट हमारा सेम होता है तो हम ओनली न्यूमिनेटर से ही सोल्व कर सकते हैं क्वेश्चन को। सेवनटीन क्या आएगा, LCM six minus five equals to क्या आ जाएगा वन बाय सेवनटीन। अगर अब हमारे पास जैसे डिनोमिनेटर डिफरेंट है तो बाय टेकिंग एलसीएम नाइनटीन और एट थर्टी एट का एलसीएम कितना आएगा, थर्टी एट एलसीएम होगा। नाइनटीन थर्टी एट को जो नाइनटीन से डिवाइड करेंगे टू, टू थ्री जा सिक्स, माइनस साइन है minus six minus fifteen, minus minus क्या होती है plus but sign minus fifteen और six twenty one by thirty eight. And last third और fourth part do yourself. Last question आज जब हम करेंगे वो है सिंप्लीफाई द फॉलोइंग. सिंप्लीफाई करना है हमने इन सभी को, तो सिंप्लीफाई में भी हमारा यही है, रेशनल नंबर में जब ऐड सब्ट्रैक्ट करते हैं तो हमें बाय टेकिंग एलसीएम डिनोमिनेटर क्या बनाना है सेम। फर्स्ट पार्ट करते हैं माइनस थ्री बाई फोर्टीन। अब देखो यहाँ पर प्लस है यहाँ माइनस, तो plus minus minus five by seven minus minus plus eight by twenty one plus fifteen by twenty eight. अब हमें क्या लेना है एलसीएम।
Fourteen, seven, twenty one, twenty eight, सभी नंबर मल्टीपल ऑफ सेवन है। सेवन से करेंगे, सेवन टू जा फोर्टीन, सेवन वन जा सेवन, सेवन थ्री जा ट्वेंटी वन, सेवन फोर जा ट्वेंटी एट। टू पर जाएगा, टू वन जा टू, वन थ्री, टू टू जा फोर, टू थ्री जा सिक्स, सिक्स टू जा ट्वेल्व, ट्वेल्व सेवन जा एटी फोर। एटी फोर एलसीएम आ गया। और जैसे हमने पहले स्टार्टिंग के क्वेश्चंस में हमने एलसीएम से सोल्व किया है, इसी तरह से हम यहाँ पर भी सोल्व करेंगे एलसीएम से। फोर्टीन को जब एटी फोर से हम डिवाइड करेंगे तो क्या आएगा, सिक्स, एंड सिक्स को multiply by minus three minus eighteen, minus seven को जब हम डिवाइड करेंगे तो कितना आएगा, ट्वेल्व, ट्वेल्व फाइव जा सिक्सटी, प्लस एटी फोर को ट्वेंटी वन से डिवाइड करेंगे फोर आएगा, फोर एट जा thirty two, plus eighty four को ट्वेंटी एट से divide three and fifteen three जा फोर्टी फाइव। माइनस माइनस क्या होती है, plus, but sign minus, minus eighteen minus sixty को प्लस करेंगे सेवेंटी एट, थर्टी टू भी प्लस है, फोर्टी फाइव भी प्लस है, दोनों को प्लस करेंगे सेवेंटी सेवन अपॉन में एट्टी फोर। अब minus seventy eight plus seventy seven, plus minus क्या होती है, माइनस, और साइन किसका आता है, जो नंबर बड़ा होता है। तो हम हमारे पास क्या आ गया, सेवेंटी एट में सेवेंटी सेवन को माइनस करेंगे minus one by eighty four. ये इसका क्या आ गया, सिंप्लीफिकेशन। एंड जो पार्ट्स रह गए हैं हमारे पास उनको भी इसी तरह बाय टेकिंग एलसीएम सोल्व करना है। Thank you.